Hello everyone, my name is Kapil Singh. Welcome back to our channel JK Alerts. I hope you are doing well. So आज हम जीके का एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक का नाम है State & Crops। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इस टॉपिक से हर एक एग्जाम में, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, आपको मिस नहीं करनी है, पूरी की पूरी वीडियो देखनी है। क्लियर? सो, इस टॉपिक में हमें पढ़ना क्या है, सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि कितनी तरह की क्रॉप्स इंडिया में उगाई जाती हैं, एंड then हम डिस्कस करेंगे कौन कौन सी क्रॉप जो है वो कौन कौन सी स्टेट में उगाई जाती है। क्लियर? क्योंकि हर एक स्टेट का अपना अपना क्लाइमेट होता है और हर एक क्रॉप को अलग अलग क्लाइमेट चाहिए होता है ग्रोथ के लिए। क्लियर? तो इस वीडियो में पर्टिकुलर फोकस रहेगा कि कितनी तरह की क्रॉप्स होती हैं, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं कि टाइप जो क्रॉप्स हैं वो कितनी तरह की होती हैं, ठीक है। अब सबसे पहले क्वेश्चन दिमाग में ये आता है कि जो हम ये क्रॉप्स की डिवीजन कर रहे हैं, जो टाइप्स पढ़ रहे हैं, ये किसके बेसिस पे डिवीजन की गई है? तो ये सीजन के बेसिस पे की गई है, ठीक है। ये जो हम टाइप्स ऑफ क्रॉप्स पढ़ रहे हैं ये सीजन के बेसिस पे इनको डिवाइड किया गया है। क्लियर? अब दो तरह की क्रॉप्स होती है सीजन के बेसिस पे, एक होती है Kharif क्रॉप, एक होती है Rabi क्रॉप, ठीक है। डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन आता है Kharif क्रॉप और Rabi क्रॉप में से, ठीक है। आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी Kharif क्रॉप है, या चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको पूछा जाएगा कि Rabi क्रॉप कौन सी है, ठीक है। या मैच the following, वैसे जैसे मैच the following होते हैं उस तरह से भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो डायरेक्टली हर बार मैक्सिमम केसेस में मैंने इनसे क्वेश्चन देखा गया है डायरेक्टली Kharif क्रॉप और Rabi क्रॉप में से। क्लियर? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। आपका होमवर्क ये है कि Kharif क्रॉप्स की आपने मुझे फाइव एग्जाम्पल और देनी है। यहाँ पे मैंने कुछ दी हुई है बट फाइव एग्जाम्पल और देनी है, मैंने जानबूझ के नहीं लिखी है, ठीक है। और Rabi क्रॉप की भी आपने मुझे फाइव एग्जाम्पल देनी है, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। ये आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल याद करना तो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर? अब मुद्दे पे आते हैं सीधा कि Kharif क्रॉप कौन सी होती है और Rabi क्रॉप कौन सी होती है, ठीक है। अब ये तो क्लियर हो गया कि ये सीजन के बेसिस पे डिवाइड की गई है क्रॉप्स, ठीक है, कि एक पर्टिकुलर सीजन में Rabi क्रॉप्स उगाई जाती है, एक पर्टिकुलर रीजन में, सीजन में Rabi क्रॉप्स उगाई जाती है। क्लियर? सो सबसे पहले डिस्कस करते हैं Kharif क्रॉप्स, ठीक है। Kharif क्रॉप जो है ये मानसून सीजन में उगाई जाती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। डायरेक्टली ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि Kharif क्रॉप कौन से सीजन में उगाई जाती है, तो ये याद रखना मानसून सीजन में उगाई जाती है। अब अगर मंथ पूछा जाए कौन से मंथ में, तो इनका जो टेन्योर रहता है इन क्रॉप्स का जून से लेकर सितंबर तक रहता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। क्लियर? सबसे पहली बात, Kharif क्रॉप मानसून सीजन में उगाई जाती है, कौन से मंथ, जून से लेकर सितंबर तक। क्लियर। अब एग्जाम्पल की बात कर लें कि Kharif क्रॉप कौन सी होती है। मेज, ठीक है, Kharif क्रॉप है, मिलेट Kharif क्रॉप है, कॉटन Kharif क्रॉप है, ठीक है। और पांच एग्जांपल्स मैंने आपको बोला है कि कमेंट सेक्शन में आपने लिखनी है। क्लियर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कॉटन कौन सी क्रॉप है, Kharif क्रॉप है कि Rabi क्रॉप है, ठीक है। ये पूछा जा सकता है कि मेज कौन सी क्रॉप है, Kharif क्रॉप है कि Rabi क्रॉप है। क्लियर। अब बात करते हैं कुछ और बातें Kharif क्रॉप से रिलेटेड, ठीक है। अगर हम Kharif क्रॉप्स की बात करें तो इनके जो सीड्स हैं, ठीक है, वो बेसिकली कब बोए जाते हैं, मतलब ज़मीन में कब डाले जाते हैं, मानसून वाले सीजन में, ठीक है। Seeds are sown at the beginning of monsoon season. जैसे ही मानसून सीजन आता है हम सीड्स Kharif क्रॉप के ज़मीन में डाल देते हैं, ठीक है। फिर आपको पता है किसी भी क्रॉप को मैच्योर होने में, ठीक है, टाइम लगता है, थ्री से फोर मंथ्स लगते हैं। क्लियर। बट जैसे ही मानसून सीजन खत्म होता है, मतलब अक्टूबर नवंबर में, क्लियर, तो इस क्रॉप को हम हार्वेस्ट कर लेते हैं, मतलब काट लेते हैं। ये हमारी क्रॉप जो है वो पक गई होती है। क्लियर। तो इसका जो टेन्योर रहता है वो जून से सितंबर तक रहता है, ठीक है। अक्टूबर भी हो जाता है कभी कभी, ठीक है, वो मानसून पे डिपेंड करता है, कभी कभी मानसून जल्दी आ जाते हैं, ठीक है, कभी कभी लेट आते हैं। अब इन क्रॉप्स के बारे में और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन क्रॉप्स को बड़ा ज़्यादा पानी चाहिए होता है, ठीक है, इसलिए इनको मानसून सीजन में उगाया जाता है, क्योंकि मानसून सीजन में बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो इनको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, such require a lot of water, ठीक है। और आपको पता है कि जून और सितंबर में गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है और इनको कैसा वेदर चाहिए इन क्रॉप्स को, हॉट वेदर चाहिए प्रॉपर ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Kharif क्रॉप को क्या चाहिए, कैसा वेदर चाहिए, हॉट वेदर चाहिए, ठीक है, या कोल्ड वेदर चाहिए, इस तरह से एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना। और इनको पानी भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, required lot of water and hot weather for proper growth. तो ये इंपॉर्टेंट बात है Kharif क्रॉप्स की। एक बार रिवाइज करवा देता हूँ, मानसून सीजन में उगाई जाती है जून से सितंबर के महीनों में, क्लियर, मतलब जून वगैरह में स्टार्ट करते हैं उगाना, ठीक है, और सितंबर अक्टूबर में काट लेते हैं। क्लियर। कौन कौन से एग्जाम्पल है, मेज, मिलेट, कॉटन, और पांच आपने मुझे बतानी है, ठीक है। मानसून के बिगिनिंग में ये इनके सीड्स डाले जाते हैं खेतों में, क्लियर, ठीक है। और जैसे ही मानसून खत्म होता है, मतलब अक्टूबर नवंबर में, तो ये काट ली जाती हैं फसलें, ठीक है, ये क्रॉप्स काट ली जाती हैं, ठीक है। इनको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है और कैसा वेदर चाहिए होता है, हॉट वेदर चाहिए होता है इनकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए, ठीक है। ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट बातें Kharif क्रॉप से रिलेटेड। अब बात करते हैं Rabi क्रॉप से related. Clear. Rabi crops winter season में उगाई जाती है, ठीक है, और स्प्रिंग सीजन में काटी जाती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। सर्दियों में उगाई जाएंगी, मतलब अक्टूबर नवंबर में, आपको पता है सर्दियाँ स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, तो अक्टूबर नवंबर में ये आ, मतलब इनका जो बीज है, ठीक है, खेतों में डाला जाएगा, ठीक है, और इस मंथ में, मतलब जो मार्च चल रहा है, ठीक है, इनको काट लिया जाएगा। मार्च अप्रैल भी हो जाता है कभी कभी, क्लियर।
अब इनकी एग्जाम्पल की बात करें तो इनकी एग्जाम्पल में है वीट, ग्राम, चने वगैरह, मस्टर्ड, ठीक है, ये सब इनकी एग्जाम्पल है। किसकी? Rabi क्रॉप्स की, जो कौन सी होती है, जो विंटर सीजन में ग्रो की जाती है, ठीक है, और हार्वेस्ट मतलब काटी कब जाती है, स्प्रिंग सीजन में, ठीक है। इन क्रॉप्स की अगर मैं बात करूं तो इनको वार्म क्लाइमेट चाहिए होता है, ठीक है, जर्मिनेशन के लिए, ठीक है, जर्मिनेशन की बात हो रही है, ठीक है, जर्मिनेशन के लिए इनको वार्म क्लाइमेट चाहिए होता है, ठीक है, और सीड की मैच्योरेशन के लिए भी वार्म क्लाइमेट चाहिए होता है, ठीक है, बट इनकी ग्रोथ के लिए कोल्ड क्लाइमेट चाहिए होता है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्लियर। जब सीड्स खेतों में होते हैं, ठीक है, उनकी जर्मिनेशन के लिए या सीड जब मैच्योर होता है उसके लिए वार्म क्लाइमेट चाहिए, ठीक है, बट ठंडा क्लाइमेट कब चाहिए, इनकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, ठीक है। इसमें सिर्फ हॉट वेदर चाहिए होता है, इसमें हॉट भी चाहिए, ठीक है, और कोल्ड भी चाहिए। हॉट कब चाहिए, जब सीड्स की जर्मी जब सीड जर्मिनेट करेगा, ठीक है, जर्मिनेशन के प्रोसेस के दौरान इनको हॉट क्लाइमेट चाहिए, बट प्रॉपर जब ये ग्रो करेगी क्रॉप्स, ठीक है, तब इनको कोल्ड क्लाइमेट चाहिए। तो जब ये उगाई जाती है ना तब इतनी ज़्यादा ठंड नहीं होती है, क्लियर। बट जैसे जैसे ये दिसंबर, जनवरी, फरवरी का मंथ आता है, ठीक है, तब कोल्ड होती है बड़ी ज़्यादा, तब इनको कोल्ड क्लाइमेट चाहिए होता है ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो ये था डिफरेंस Kharif एंड Rabi क्रॉप्स का। अब दो तरह की क्रॉप्स और होती है, उनको भी डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्रॉप्स है Zaid crops and cash crops, clear. अभी हमने पीछे पढ़ा कि Kharif क्रॉप्स क्या होती है, Rabi क्रॉप्स क्या होती है, ठीक है। Kharif क्रॉप्स जून से लेके सितंबर तक, ठीक है, इन महीनों में Kharif क्रॉप्स उगाई जाती है, क्लियर। और Rabi क्रॉप जो होती है वो नवंबर से लेके मार्च तक, क्लियर। बट अब जो ये मंथ्स बच जाते हैं मार्च, अप्रैल, मई, क्लियर, इनमें कौन सी क्रॉप्स उगाई जाती है, तो मार्च से लेके जून तक में जो क्रॉप्स उगाई जाती हैं वो ज़ैद क्रॉप्स उगाई जाती है, क्लियर। इनको भी थोड़ा सा हॉट ड्राई वेदर चाहिए होता है, क्योंकि आपको पता है मार्च, अप्रैल, मई में थोड़ा हॉट ड्राई वेदर होता है, क्लियर। हॉट ड्राई का कहने का मतलब जहाँ पे इस मौसम में बारिश बहुत ज़्यादा कम होती है, बारिश नहीं होती है, क्लियर। तो इन क्रॉप्स को, कुछ क्रॉप्स को हॉट ड्राई क्लाइमेट चाहिए होता है, ठीक है। अब आपको पता है कि कुकुम्बर बाजार में आना स्टार्ट हो गया है, तो समझ लेना कि ज़ैद क्रॉप्स उगना स्टार्ट हो गई है, ठीक है। पंपकिन, बिटर गॉर्ड, तो ये इसकी एग्जांपल है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल ही है, ठीक है। एग्जाम में पूछी एग्जांपल जाती है, क्लियर। और एक ये पूछा जा सकता है कि कैसा क्लाइमेट चाहिए इनको, ठीक है, हॉट ड्राई चाहिए, हॉट वेट चाहिए, क्लियर, इस तरह से, ठीक है। तो ज़ैद क्रॉप्स मार्च से जून के बीच में उगाई जाती है, क्लियर। कुछ क्रॉप्स को हॉट ड्राई क्लाइमेट चाहिए होता है, ठीक है। इनके एग्जांपल्स हैं बिटर गॉर्ड मतलब करेला, ठीक है, पंपकिन कद्दू, ठीक है, और खीरा कुकुम्बर, क्लियर। अब आती है Cash crops.
अब सबसे पहले कैश क्रॉप्स क्या होती है? वो क्रॉप्स जो हम बेसिकली Profit कमाने के मोटिव से उगाते हैं, क्लियर, जो बेचने के मोटिव से उगाते हैं उन क्रॉप्स को हम कैश क्रॉप्स कहते हैं, ठीक है। Cultivated to be sold in the market to earn profits from the sale, clear. अब इनकी एग्जांपल्स क्या क्या है, जैसे कॉफ़ी, कॉफ़ी हम किस लिए उगाते हैं? ताकि हम बेच सकें, ठीक है, Profit कमा सकें। चाय, टी, है ना, शुगर केन, कॉटन, स्पाइसेस, ठीक है, ये सारे के सारे कैश क्रॉप्स की एग्जांपल है, क्लियर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तो वर्ल्ड वाइड अब कैश क्रॉप्स को उगाया जा रहा है, ठीक है, Profit कमाने के मोटिव से, ठीक है। तो इस वीडियो में सिर्फ हमने टाइप्स ऑफ क्रॉप्स डिस्कस की है, ठीक है, इससे डायरेक्टली क्वेश्चन आता है एग्जाम पे, क्लियर। आप मुझे Zaid क्रॉप्स की भी कुछ और एग्जांपल बता सकते हैं, ठीक है, और कैश क्रॉप्स की भी और एग्जांपल बता सकते हैं, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.